हरियाणा के बहादुरगढ़ में नगर परिषद का चुनाव का जैसे ही ऐलान होता है, तमाम राजनीतिक पार्टी में हलचल बेहद तेज हो जाती है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है INLD पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नफे सिंह राठी। इनसे बात करते हैं। सीधा सवाल सर आपसे, क्या कुछ चुनौती मानते हैं इस बार?
देखिए, बहादुरगढ़ नगर परिषद नगर पालिका अट्ठारह में बनी थी और मेरी होगी चालीस साल की राजनीति में। उन्नीस सौ बयासी में चौधरी देवीलाल जी के साथ जुड़ा था। <clears throat> चालीस साल की राजनीति में मैंने इतना भ्रष्ट शासन नहीं देखा जो नगर परिषद का फिलहाल पिछला जो बोर्ड अभी गया है, उस बोर्ड में जितने घोटाले घपले हुए हैं, इंतहा कर दी बेईमानी की। एक तो होती है चोरी, एक होती है डकैती। इन्होंने डकैती डाली है।
अच्छा, हम अब आपसे बात करेंगे। आप दो बार ट्रंप के यहाँ पे विधायक भी रह चुके हैं, चेयरमैन चेयरमैन भी रह चुके हैं, तो आपका कार्यकाल किस तरह से बीता और जनता दोबारा से आपको क्यों मौका दे?
देखिए, जब मैं चेयरमैन था तब के कामों को भी जनता याद करती है। उस टाइम पे बहुत से बहादुरगढ़ के एरिया में पीने का पानी नहीं था, सीवरेज नहीं था, गलियाँ खरंजे की थी, सीमेंटेड एक भी नहीं थी। मैं जब चेयरमैन बना उसके बाद दो बार चेयरमैन मैं बना, जनता ने बनाया, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी की कृपा से बना था। उस टाइम पे बहादुरगढ़ का ये हाल हालत थी कि कोई गली सीमेंटेड नहीं थी, स्ट्रीट लाइट भी बहुत कम हुआ करती थी। मैंने जहाँ पीने के पानी का इंतजाम किया, वहाँ गलियों में सीवर लाइन डलवाई और सीमेंटेड गलियाँ बनवाने का अगर श्रेय किसी को जाता है तो वो हमें ही जाता है।
अच्छा, ये मेरे साथ हैं पूर्व विधायक, मैं आपको बता दूं नफे सिंह राठी और INLD पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं। राठी साहब, एक सवाल और रहेगा, यहाँ पर जो हमने सर्वे किया, मीडिया ने सर्वे किया, वो ग्राउंड जीरो पे पानी की बेहद किल्लत है, उसको कैसे देखते हैं?
देखो, जब पीछे हमारी सरकार थी, चौटाला साहब सीएम थे, उस टाइम पे हम बहादुरगढ़ में पीने के पानी के लिए एक स्पेशल नहर लेकर के आए थे। गुड़गांवा कनाल से वो नहर ली थी, गुड़गांवा ब्रांच जो है उसमें से एक नहर लेकर के आए थे सिर्फ पीने के पानी के लिए। और उससे पहले तो बहादुरगढ़ में और भी बुरी हालत थी। हमने एक नया फिल्ट्रेशन प्लांट भी लगवाया था पीने के पानी के लिए।
अच्छा, एक
कहने की बात यह है कि न केवल पीने के पानी की तरफ है बल्कि कानून व्यवस्था भी ठीक हमने रखी। बहादुरगढ़ में बदमाशी गुंडागर्दी जो थी उसको हमने यहाँ से गुंडों को साफ करने का काम किया। कोई और आदमी, कोई और नेता बहादुरगढ़ का बोलता ही नहीं है इन घोटालों के खिलाफ, इन घपलों के खिलाफ, इस गुंडागर्दी के खिलाफ, लोगों की आवाज़, लोगों के ऊपर जो जुल्म जाती होती है उनके खिलाफ कोई नहीं बोलता।
फिर इस बार लोगों के बीच में जाना कैसे पड़ रहा है, क्योंकि अगर आपने काम किया है तो जनता को पता है कि काम हुआ है तो हम वोट आपको देंगे।
देखिए, राजनीतिक आदमी हैं हम, सामाजिक भी हैं, केवल राजनीतिक नहीं सामाजिक भी हैं। हम समाज के अंदर रहने वाले लोग हैं और जब भी समाज पर कोई संकट आता है तो नफे सिंह राठी उनके बीच में खड़ा होता है, चाहे कितना भी बड़ा आंदोलन यहाँ होता हो। चाहे उन्नीस सौ नवासी में जो एजिटेशन हुआ था आरक्षण वाले मामले को लेकर, वीपी सिंह की सरकार थी नब्बे में, नब्बे इक्यानवे में हुआ था, तब भी हम लोगों के बीच में थे जब मैं चेयरमैन हुआ करता था बहादुरगढ़ शहर का। और कोई नेता नहीं आता है बहादुरगढ़ का। पीछे जब आरक्षण वाला मामला था उसमें कर्फ्यू लग गया था, कर्फ्यू के दौरान लोगों को भयभीत किया था सरकार ने, सरकार के लोगों ने, सरकार के जो वहाँ जो नेता लोग हैं भाजपा के, उन्होंने भयभीत किया था लोगों को। तब भी नफे सिंह राठी बाज़ारों में पैदल अकेला, घर से अकेला गया था, वहाँ बाज़ार के दुकानदारों को इकट्ठा किया और बाज़ारों में हमने सब दुकानदारों को ये कहा कि घबराने की ज़रूरत नहीं, हम आपके साथ। इसलिए लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि तुम्हारी भलाई कौन कर सकता है, निस्वार्थ भावना से काम कौन कर सकता है। हमारे में जात बिरादरी की भावना नहीं है, बहुत से नेता हैं जो जात बिरादरी की भावना रखते हैं, इसलिए ना हम जात बिरादरी की भावना रखते हैं काम में, ना हम पार्टीबाजी। मेरे पास दूसरी पार्टियों के लोग भी आते हैं काम कराने के लिए, कांग्रेस के भी आते हैं, बीजेपी के भी आते हैं, जेजेपी के भी आते हैं। क्यों? उनके वो उनके जो नेता लोग हैं वो काम करते नहीं हैं, तो इसलिए हमारे पास आते हैं, हम उनके भी काम करते हैं।
अच्छा, इस दौरान आप जगह-जगह जनता से मिल रहे हैं, किस तरह से रिस्पांस मिल रहा है जनता का, क्या लगता है आपको इस बार जीत अगर होगी तो क्या मार्जिन रहेगा?
देखिए, लंबा विस्तार से बताने का समय नहीं है, चुनाव का टाइम चल रहा है। आपकी मैंने कई बातों का जवाब दे दिया। मैं एक ही बात कहूँगा सिर्फ कि बहादुरगढ़ की जनता अच्छी तरह से पहचान गई इन लुटेरों को जिन्होंने घोटाले किए हैं, उन लुटेरों को अच्छी तरह से पहचान की है कि किस तरह से बहादुरगढ़ के विकास पर आने वाली ग्रांट जो विकास पर खर्च होनी चाहिए थी वो इन मुट्ठी भर लोगों की जेबों में चली गई। इसलिए मेरा तो सिर्फ बहादुरगढ़ जनता से एक निवेदन है कि लड़ाई लुटेरे और कमेरे की है, फैसला जनता के हाथ में है।
अंतिम सवाल और संक्षिप्त में मैं चाहता हूं आप बताएंगे, जो कल मंच से आपने कुछ एक भाषण दिया था, विपक्ष उस पर हमलावर हुई और वो आपका सोशल मीडिया पर वीडियो ट्रोल हो गया, जिसमें आप कहते हैं कि आ, आ, बूथ पे हमारे लोगों का कब्जा होगा।
मैं मैंने इसलिए कहा था कि मेरे को वहाँ दफ्तर का उद्घाटन के अवसर पर किसी ने मेरे को बताया कि जी बीजेपी के लोग गुंडागर्दी करेंगे, ईवीएम बदलने की कोशिश करेंगे, बूथों पर कब्जा करेंगे, तो हम क्या करेंगे। तो मैंने उसी एवज में वो बात कही थी कि हमारे लोगों का मतलब जनता, हमारे साथ जनता है, जनता ये काम नहीं होने देगी। और मेरे आवेश में एक शब्द भी निकल गया था, <laughs> वो, वो उस वाला क्या बोलते हैं उसको, भाई क्या हिजड़े कब्जा करेंगे।
वो मैं इस बात के महसूस करता हूँ कि वो नहीं निकलना चाहिए था, वो गलती से निकल गया। लेकिन उसके लिए भी अगर किसी को भाई ठेस लगी हो तो मैं उसके लिए खेद प्रकट करता हूँ, ऐसी कोई भावना नहीं ना कभी मेरी मंशा रहती इस किस्म की। तो विरोधियों को तो मुद्दा चाहिए छोटा सा। मैं उनको ये चैलेंज करता हूँ कि नफे सिंह राठी के ऊपर चरित्र पर उंगली उठा के दिखाओ, चालीस साल की राजनीति में भ्रष्टाचार का कोई सबूत पेश कर दो, कोई बेईमानी का सबूत पेश करो, हम संन्यास ले लेंगे। ये बात उनसे क्यों नहीं कहवाओ आप? मेरे मेरे से पूछते हो ना, उनसे भी कहवाओ ना ये बात है। ये भ्रष्ट लोगों का एक जमावड़ा है जो नफे सिंह राठी के खिलाफ चुनाव में इकट्ठा हो जाता है, क्योंकि उन लोगों को जो जो लोग यहाँ भ्रष्ट तरीके से पैसे कमाते हैं या जो लोग गुंडागर्दी करते हैं, दुकानदारों को परेशान करते हैं, प्लाटों पर कब्जे करते हैं, उन लोगों के खिलाफ और कोई बोलता है, नफे सिंह राठी बोलता है। और जब हम बोलते हैं तो चुनाव में सारे एकजुट हो, जा, हो जाते हैं, चोर चोर मोसेरे भाई, यही है ना। तो बहादुरगढ़ की जनता जान चुकी अच्छी तरह से कि अगर किसी कमज़ोर आदमी को वोट चली गई तो फिर जा कर के नरेश कौशिक के घुटनों में बैठ जाएगा और फिर लूट मचेगी।
तो चलिए, बहुत बहुत स्वागत है नेताजी आपका। तो मेरे साथ थे नफे सिंह राठी जो INLD पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष। और आपको बता दूं, ये राजनीतिक मंच है, राजनीतिक बोलियां, तमाम पार्टी एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप का दौर है, ये चलता रहेगा। फिर किसी नेता से हम बात करेंगे और इसका जवाब भी ज़रूर लेंगे कि इन दिनों जो आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं उसमें कितनी सच्चाई है। वीडियो जर्नलिस्ट सोनू के साथ उदय हिंदुस्तानी, UDAY BHARAT NEWS, Haryana.
Media industry में एक ऐसा नाम जिसे हर कोई जानता है।